हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं से रुबरू करवा रही है बाटमेर के ट्राफिक ववस्ता सुचारू रखने के लिए यातयात प्रभारी इन दिनों सक्रिय नजर आ रही है शहर में यातयात नियमों की अभेलना ना हो साथी सड़क हाथसों पर लगाम लगे तदा ट्राफिक ववस्ता में सुधार लाया जा सके इसी को ध्यान में रखते हुए यातयात पुलिस की ओर से जहां लोगों से संजाइश की जा रही है वही नहीं स्वया माज देकर मू लगा कर संजाइश उनकी अभेलना करने वालों के खिलाफ नियमों की तहट चालान काटने की भी प्रक्रिया अपनाई जा रही है शनि स्पीड चलने बिना हेलमेट और सीट बेल के वाहन चलाने और शराप का सेवन कर वाहन चलाने समेट नौ पार्किंग जोन में वाहन खड़े करने पर चालान काटे जा रहे हैं यातयात प्रभारी टेंपल कवर की मताबिक यातयात पुलिस वाना शेहर की रेलवे स्टेशन शनिवार को एक बुजूर्वने हेलमेट नहीं होने पर गलती ना मान कर सड़क पर लेट गया कोदवाली थाना टीब आकर थाने लेकर रवाना हुई इन इलाकों में चालान की कारवाई की जा रही है जो बिना मास्क के जा रहे हैं उनको हम चालान काट रहे हैं सक्ताई से कारवाई की जा रहे हैं मैडम मास्क भी वित्रन कर रहे हैं आप साथ में जिनके मास्क लगावा नहीं होता हैं उनको हम मास्क देते हो और समझाश करते हैं कि दुबार आफ गर्षे बाहा ना निकμέल या माडम, बिना मास्क के खिलाव किसी सकते कर रहा है यह आपकी बिना मास्क वालों को हम 15 रुपे जुर्माना है, सोसर कुष्टन सालों को 10 रुपे जुर्माना है, यह चालान हम किये जा रहे है।